हेलो एवरीवन, मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कॉलम की कुछ प्रॉपर्टीज़ की। कॉलम की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें से तीन प्रॉपर्टीज़ मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस की है, आ, तीन और प्रॉपर्टीज़ इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पिछला वीडियो देख लीजिए ताकि आपको कॉलम की सारी प्रॉपर्टीज़ अच्छे से क्लियर हो जाए। इस वीडियो में हम लोग जो जो प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करने वाले हैं वो है Column rule, Column span और कॉलम विड्थ। अब कॉलम क्या होता है, आप किसी कंटेंट को कॉलम्स में दिखाना चाहते हो तो इसलिए Column Properties का यूज किया जाता है। तो जो Column rule प्रॉपर्टी है वो क्या करती है, रूल का मतलब होता है, यहाँ पर रूल का मतलब है कि एक लाइन ड्रॉ करना, यानी एक बॉर्डर ड्रॉ करना। तो जो आपका कॉलम बनेगा उस कॉलम में कोई बॉर्डर लगानी हो तो Column rule यूज करेंगे। Column span क्या करेगा, Column span का मतलब होता है कि अगर आपने कोई कंटेंट है, एक बॉक्स को आपने कॉलम्स में डिवाइड कर रखा है और उसके अंदर कोई और डिव लगी हुई है जो क्या करती है, पूरी रो लेती है, या फिर कोई ऐसा एलिमेंट लगा हुआ है जो पूरी रो लेती है, तो उसको कैसे मैनेज करना है वो Column span बताता है। मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा। और कॉलम विड्थ क्या करता है, एक कॉलम की पर्टिकुलर कितनी विड्थ होनी चाहिए ये डिसाइड करता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरा पिछले वीडियो का कोड है जो मैंने बना रखा था और इससे हमने कैसा आउटपुट दिखाया है वो देख लेते हैं हम। तो ये आउटपुट है मेरा और इस आउटपुट को मुझे अब मैनेज करना है, अब इस आउटपुट को चेंज करना है यूजिंग द थ्री प्रॉपर्टीज जो मैंने अभी आपसे बताया। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Column rule के बारे में। तो मैं आपको कोड दिखा देता हूँ फिर से। मेन नाम की एक क्लास लगी हुई है और इस क्लास के अंदर मैंने एक डिव बनाई हुई है, ये मेन क्लास, और इसके अंदर हमारा ये कुछ कंटेंट लिखा हुआ है। तो ये कंटेंट हम लोग कैसे डिवाइड कर रहे हैं, कॉलम काउंट से डिवाइड कर रहे हैं और फिर हमने कॉलम गैप रखा हुआ है ताकि दो कॉलम्स के बीच में गैप पता चल जाए। और अब मैं लगा देता हूँ Column rule. तो column rule as it is border के जैसे काम करती है। जैसे अगर आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी के बारे में आइडिया होगा तो आपको ये ज़्यादा इजीली समझ में आएगा, और अगर आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी के बारे में आइडिया नहीं है तब भी मैं आपको समझा देता हूँ कि कैसे ये वर्क करती है। तो सबसे पहले आपको बताना होता है कि कितने पिक्सल्स की बॉर्डर चाहिए आपको। तो मैं सपोज लगा देता हूँ फाइव पिक्सल्स की थिकनेस वाली बॉर्डर चाहिए। फिर बताना होता है कैसे टाइप की चाहिए, तो सॉलिड टाइप की बॉर्डर चाहिए, और कलर कैसा चाहिए, तो सपोज रेड कलर चाहिए। तो अब एक बार देखते हैं आउटपुट में, और आप देख सकते हो जहां जहां कॉलम्स के डिवीजन हो रहे हैं वहां पर एक लाइन आ चुकी है। ऐसा अक्सर आपने न्यूज़पेपर्स में देखा होगा और आपने ब्लॉगिंग की वेबसाइट्स पे देखा होगा, आर्टिकल वेबसाइट्स में देखा होगा। तो ये जो रूल आप देख रहे हो, यानी ये जो बॉर्डर आप देख रहे हो वो कैसे आई है, यहाँ से Column rule की मदद से। अगर आप इसको 15 कर दोगे तो ये उसके अकॉर्डिंग विड्थ बढ़ती जाएगी और जितना आप इसको कम रखोगे उसके अकॉर्डिंग ये आ, कम होती जाएगी। तो यहाँ तक तो गाइस समझ में आ गया रूल कैसे वर्क करती है। इसमें आप और क्या क्या दे सकते हो, जैसे रूल में आप सॉलिड दे दिया आपने तो आप यहाँ डॉटेड दे सकते हो, तो ये डॉटेड रूल दिखेगी। आप डैश दे सकते हो तो डैश्ड रूल दिख जाएगी आपको। और आप क्या मेंशन कर सकते हो, डबल मेंशन कर सकते हो। तो डबल से कैसा होगा, ये एक डबल लाइन दिखेगी आपको। मैं एक बार जूम इन करके दिखाता हूँ, तो ये आप देख सकते हो ये डबल लाइन आपके पास विजिबल हो रही है। तो ये कैसे आ रहा है हमारा, एक एक कॉलम की अपनी अपनी रूल बनी है। और कलर में आप कोई भी कलर लगा सकते हो, जैसे ग्रीन कलर लगाना है तो ग्रीन कलर लगा सकते हैं, हम लोग पिंक कलर लगाना है, ब्लू कलर लगाना है, कोई भी कलर का नाम, कोड या आर आप मेंशन कर सकते हो। अगर आपको आरजीबी के बारे में आइडिया ना हो तो प्ले लिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा। सो गाइज अब हम देंगे Column विड्थ। तो Column विड्थ के लिए आपको यूज करना है कॉलम और विड्थ। बट एक चीज का ध्यान रखना है कि जब आप Column विड्थ यूज करते हो तब आपके कॉलम काउंट का कोई काम नहीं रह जाता। तो कॉलम काउंट को मैं एक बार एज इट इज रख के आपको विड्थ दे के दिखाता हूँ सिर्फ। तो मैं सपोज यहाँ से 300 पिक्सल्स की विड्थ दे रहा हूँ, तो आप देखोगे कोई भी आउटपुट आपको यहाँ पर विजिबल नहीं हो रहा हो। एक बार चेक करते हैं हम लोग कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको यहाँ पर एलिमेंट में जाके इस एलिमेंट पे आपको दिख भी जाएगा। तो एज सच ये कोई प्रॉब्लम नहीं शो कर रहा आपको। बट हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको दिखाने के लिए अगर आपको देखना है कि Column विड्थ कैसे काम करती है तो कॉलम काउंट आपको बंद करना होगा। जब कॉलम काउंट आपका हट जाएगा, यानी कॉलम काउंट नहीं होगा, पहले आपने रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि तीन ही कॉलम होने चाहिए, तो अब विड्थ जो आ रही है, यानी आप 300 300 की जो विड्थ देना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग कॉलम काम नहीं कर सकते, क्योंकि आपने बता रखा है कितने होने चाहिए फिक्स, मेरे थ्री कॉलम्स होने चाहिए। बट अगर मैं यहाँ से कॉलम्स काउंट हटा दूंगा, कॉलम काउंट हटा कर फिर विड्थ दूंगा तो विड्थ के अकॉर्डिंग कॉलम्स बन जाएंगे। सपोज आप 500 की दोगे तो 500 के अकॉर्डिंग दो कॉलम्स में कंटेंट आ रहा है तो दो में आ जाएगा। सपोज आप 100 की दोगे तो जितने कॉलम्स रिक्वायर्ड होंगे उतने ऑटोमेटिक बन जाते हैं। सपोज मैं यहाँ से सिर्फ 10 की देता हूँ तो 10 के लिए जितने भी कॉलम्स रिक्वायर्ड आप देख सकते हो बॉर्डर के थ्रू आपको दिखेगा कि कितने सारे कॉलम्स बन गए। तो जितना रिक्वायरमेंट होगी कंटेंट की उसके अकॉर्डिंग बन जाता है। तो ये चीज आपको मार्क कर लेने की, जब भी आपको देना है आपका Column विड्थ तब आपको काउंट नहीं मेंशन करना, क्योंकि काउंट अगर होगा तो विड्थ काम नहीं कर पाएगा। तो विड्थ मैंने दे के दिखा दिया आपको। और जो लास्ट हमारा बचता है वो है Column span. अभी जो Column span है वो आपको मेन वाली क्लास में नहीं देना, यानी इस क्लास में नहीं देना, उसके अंदर जो एक एलिमेंट बना है आपके ये, इसको आपको देना होता है Column span. अब Column span से क्या होगा, जैसे आप देख सकते हो अभी क्या हो रहा है कि ये अकेला पूरा इधर आ रहा है, बाकी कंटेंट आगे से शुरू हो रहा है। मतलब ये वाला welcome to WsCube Tech पूरा यहाँ पर आया है, जबकि वहां स्पेस है इनफ, फिर भी ये यहाँ पर है और बाकी कंटेंट वहां से स्टार्ट हुआ है। तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, मैं इधर एक क्लास लगा देता हूँ, इसको दे देता हूँ एच टू, और इस क्लास को हम लोग यहाँ से यूज करेंगे। एच टू मैंने दे दिया। अब हम करेंगे कॉलम, और कॉलम के अंदर हम स्पेन यूज करेंगे। तो Column span में आप दो चीजें दे सकते हो, ऑल या नन। पहले मैं आपको ऑल दे के दिखाता हूँ। तो ये ऑल में क्या होता है कि पहली वाली रो अपने एज इट इज बन जाती है और बाकी जो है आ, मतलब जो पहली वाली रो है वो पूरी एज इट इज रो हो जाएगी। जो बाकी का कंटेंट होगा वो नीचे कॉलम्स में डिवाइड होगा। वो कहाँ होगा, कॉलम्स में डिवाइड होगा। और अगर आप कॉलम नन देते हो, यहाँ से Column span नन देते हो, तो नन के केस में क्या होता है, वापस वही के वही शुरू हो जाता है। तो कभी आपको ऐसा केस चाहिए जब आपने जो ये डिव है उसको आपको अलग से दिखाना है और बाकी कंटेंट नीचे की तरफ दिखाना है, तो आप ये कर सकते हो कि आप एच टू को कॉल स्पेन, Column span दे दो, तो उससे क्या होगा, वो एक पूरा के पूरा रो ले लेगा। Column span ऑल का मतलब क्या होता है, उसको पूरी रो ले लेनी है। और ऑटो का मतलब क्या होता है, या नन का मतलब, जो Column span नन है उसका मतलब क्या है कि जैसा फ्लो चल रहा था उसके अकॉर्डिंग काम करना है, और वरना आप ऑल दे दोगे तो ये इस तरीके से काम करेगा। सो आई होप फ्रेंड्स आपको कॉलम का कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। पिछले एक वीडियो में भी मैंने कॉलम की तीन प्रॉपर्टीज डिस्कस कर रखी है और तीन प्रॉपर्टीज मैंने अभी डिस्कस कर ली, तो कॉलम की टोटल सिक्स प्रॉपर्टीज हमने डिस्कस की है। That's it for this video. Thank you so much for watching.